हेलो एवरीवन, आज के क्लास में संख्याओं का वर्गमूल निकालने का एक शॉर्ट ट्रिक सीखेंगे। इसको समझने के लिए आप मेरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। शुरू करने से पहले कुछ चीज़ें आपको याद रखनी है, वो मैं बता देता हूँ आपको क्या याद रखना है। नंबर वन, आपसे वन से लेके ट्वेंटी तक की संख्याओं का वर्ग या स्क्वायर याद करना है। जैसे वन का स्क्वायर क्या होगा, वन होगा, टू का स्क्वायर फोर होगा, ठीक है। ऐसे ही याद करना है। इलेवन का स्क्वायर क्या होगा, वन ट्वेंटी वन होगा, ठीक है। और ट्वेंटी का स्क्वायर क्या होगा, फोर हंड्रेड होगा। तो वन से लेकर ट्वेंटी तक के जो नंबर हैं उनका स्क्वायर आपको याद करना है, ठीक है। और दूसरा क्या है, दूसरी चीज़ क्या आपको याद रखनी है, जो दूसरी चीज़ याद करनी है आपको, जैसे वन का वन से लेके नाइन तक की जो संख्याएं हैं उनका स्क्वायर याद रखना है और उनके स्क्वायर में जो इकाई की संख्या होगी वो इकाई की संख्या आपको याद रखनी है। जैसे वन का स्क्वायर वन है तो इसकी इकाई की संख्या क्या है, वन है। टू का स्क्वायर क्या है, फोर है, इसके इकाई की संख्या फोर है। ऐसी थ्री का स्क्वायर क्या है, नाइन है, तो इसमें जो थ्री का स्क्वायर आया उसका उसमें unit digit या इकाई की संख्या नाइन है। ऐसी फोर का स्क्वायर क्या है, सिक्सटीन है, इसमें इकाई की संख्या क्या है, सिक्स है, ठीक है। फोर का स्क्वायर जो आएगा सिक्सटीन आएगा और सिक्सटीन में इकाई की संख्या क्या है, सिक्स है। ऐसी फाइव का जो स्क्वायर या वर्ग होगा ट्वेंटी फाइव होगा, तो इसमें इकाई की संख्या फाइव होगी। सिक्स का स्क्वायर क्या होगा, थर्टी सिक्स होगा, थर्टी सिक्स में इकाई की संख्या क्या है, सिक्स है या unit digit सिक्स है। ऐसी सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन है, इसमें unit digit नाइन है। और एट का स्क्वायर क्या है, सिक्सटी फोर है, इसमें unit digit फोर है। और नाइन का स्क्वायर क्या है, एट्टी वन है, ठीक है। तो इसमें unit digit क्या है, नाइन के स्क्वायर में वन है। तो वन unit digit किस किस के स्क्वायर में आती है, वन के स्क्वायर में आती है और नाइन के स्क्वायर में ही आती है। ऐसी फोर unit digit या इकाई की संख्या किसके वर्ग में आती है, दो के वर्ग में आती है और एट के वर्ग में आती है। तो आपको ऐसे याद रखना है। इसी से हम शॉर्ट ट्रिक मेथड इन्हीं इन्हीं संख्याओं से बनता है। तो अब मैं अब कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कराऊंगा ताकि ये चीज़ें आपको क्लियर हो जाएं। शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है square root three three six four. Three three six four का हमको वर्गमूल ज्ञात करना है। इसका वर्गमूल कैसे ज्ञात करेंगे मैं स्टेप बाय स्टेप आपको समझाऊंगा, आप वैसे ही स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। तो पहले हम लिख लेते हैं थ्री थ्री सिक्स फोर, ये हमने नंबर लिख लिया, ये जो नंबर था उसको लिख लिया। अब हम क्या करते हैं, राइट साइड से या दाहिनी साइड से, तो दाहिनी साइड ये होगी, हम इसके जोड़े बनाते हैं। तो पहला जोड़ा ये हो गया सिक्स फोर का, ठीक है। बाकी जितने भी नंबर बचते हैं उनका जोड़ा बन जाता है। अगर दो नंबर हैं तो दो का जोड़ा बनेगा, और अगर मान लें बाई चांस अगर तीन नंबर होते तो तीन का जोड़ा बन जाता, ठीक है। तो जो लास्ट में बचता है उसका फिर एक जोड़ा बना लेते हैं। सबसे पहले दो नंबरों का जोड़ा राइट साइड से या दाहिने हाथ से बना लेते हैं, फिर जितने भी नंबर बचते हैं उनका एक जोड़ा बना लेते हैं, ठीक है। तो हमारे फिर से लिख लेते हैं दो जोड़े बन गए, एक ये पेयर सिक्सटी फोर का बन गया और दूसरा थर्टी थ्री का। अब सिक्सटी फोर, हम सिक्सटी फोर लेंगे, सिक्सटी फोर में unit digit क्या है, फोर है। तो unit digit फोर किस किस के वर्ग में आती है, एक से लेकर नौ तक की संख्याओं के किसके वर्ग में unit digit आती है, तो दो के वर्ग में आती है। दो का वर्ग क्या होता है, फोर होता है, तो इसमें unit digit फोर आएगी और दूसरा एट के वर्ग में आएगी। इसके अलावा किसी के वर्ग में unit digit फोर नहीं आएगी। सिक्सटी फोर एट का वर्ग और इसमें इकाई की संख्या या unit digit क्या है, फोर है। तो हमारा जो वर्गमूल आंसर आएगा इस थ्री थ्री सिक्स फोर का, उसकी इकाई की संख्या क्या होगी, या तो फोर होगी, सॉरी या तो टू होगी या एट होगी, क्योंकि सिक्सटी फोर में इकाई की संख्या क्या है, फोर है, और फोर इकाई की संख्या किस किस के वर्ग में आती है, टू के वर्ग में आती है और एट के वर्ग में आती है। तो हमारा जो वर्गमूल आएगा उसमें इकाई की संख्या या तो टू होगी या एट होगी। ठीक है, हमको इतना पता लग गया जो हमारा वर्गमूल इसका आंसर आएगा उसमें इकाई की संख्या या टू होगी या एट होगी। अब इन दोनों में से टू या एट में से कौन सी होगी वो अब आगे बताएंगे। अब हम क्या करेंगे, ये थर्टी थ्री लेंगे, ठीक है, थर्टी थ्री ले लिया, जो दूसरा पेयर बचा हमने थर्टी थ्री ले लिया। अब क्या करेंगे, थर्टी थ्री के पास के, ठीक है, ऐसी दो संख्याओं का वर्ग लेंगे जो थर्टी थ्री के पास हो। तो ऐसी दो संख्याएं लेंगे जिनका वर्ग है जो हो थर्टी थ्री के पास हो, और एक संख्या का वर्ग इससे छोटा हो और दूसरी संख्या का वर्ग इसके, इससे बड़ा हो। तो ऐसी दो संख्याएं कौन सी हो जाएंगी जिसका वर्ग जो है थर्टी थ्री के पास हो। तो जैसे अगर मैं करूं फाइव का स्क्वायर या फाइव का वर्ग कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ठीक है, और सिक्स का वर्ग कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा। तो ट्वेंटी फाइव और थर्टी सिक्स जो हैं यही इसके पास हैं, बाकी अगर इसके अलावा कोई और नंबर लेंगे तो थर्टी थ्री से बहुत दूर होंगे। अगर मैं फोर लूँगा तो फोर का स्क्वायर कितना आएगा, सिक्सटीन आएगा। सिक्सटीन थर्टी थ्री के बिल्कुल पास नहीं है, क्योंकि उससे ज़्यादा पास जो है थर्टी थ्री के पाँच का स्क्वायर आएगा। पाँच का स्क्वायर क्या है, ट्वेंटी फाइव है, या फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव है। तो ऐसे दो नंबर लेंगे जिनका वर्ग ये जो हमारा पेयर बचा है इसके पास हो। तो थर्टी थ्री के पास वाले दो नंबर हैं, एक पाँच का वर्ग है, फाइव स्क्वायर है, जो इससे छोटा होगा ट्वेंटी फाइव होगा, और दूसरा क्या होगा, सिक्स का स्क्वायर होगा। दूसरा क्या होगा, सिक्स का स्क्वायर होगा जो इसके पास होगा। तो थर्टी थ्री जो है सिक्स के स्क्वायर से छोटा है और फाइव के स्क्वायर से बड़ा है, ठीक है। तो इसकी जो हमारा वर्गमूल आंसर आएगा उसमें जो दहाई की संख्या होगी क्या होगी, हम अब हम इसमें से छोटा वाला नंबर ले लेते हैं। छोटा वाला नंबर क्या है, फाइव है, क्योंकि हमने दो नंबर लिए फाइव और सिक्स। फाइव का वर्ग जो है थर्टी थ्री से छोटा है, सिक्स का वर्ग जो है थर्टी थ्री से बड़ा है। तो हमारी दहाई की संख्या क्या होगी, हम छोटा वाला नंबर ले लेते हैं, फाइव का स्क्वायर होगी, फाइव होगी। तो हमारे नंबर क्या हो गए, इकाई का नंबर हमें पता था टू होगा या एट होगा, तो हमारी जो इसका वर्गमूल होगा या तो फिफ्टी टू होगा या फिफ्टी एट होगा। ठीक है, ये हमने लिख लिया वर्गमूल या तो फिफ्टी टू होगा या फिफ्टी एट होगा। अब फिफ्टी टू फिफ्टी एट में से कौन सा होगा वो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। अब हम इस फाइव की, ठीक है, और इस सिक्स की मल्टीप्लाई करेंगे। जो दो हमने नंबर लिए थे फाइव और सिक्स, इन दोनों की मल्टीप्लाई करेंगे। कैसे करेंगे, फाइव और सिक्स का मल्टीप्लाई क्या आएगा, थर्टी आएगा। ठीक है, अब हम ये देखेंगे जो हमारा नंबर बचा था थर्टी थ्री था ना, जैसे ये है थर्टी थ्री सिक्स फोर, तो दूसरा नंबर क्या था, थर्टी थ्री था, दूसरा पेयर या दूसरा जोड़ा थर्टी थ्री था। तो थर्टी थ्री जो है इन दोनों के मल्टीप्लाई से बड़ा है, तो हम फाइव और सिक्स में से क्या करेंगे, तो हमारा आंसर भी क्या होना चाहिए, फिफ्टी टू और फिफ्टी एट, दो पॉसिबिलिटी थी हमारे आंसर की। तो इन दोनों में से अगर हमारा नंबर इन दोनों के गुणनफल से बड़ा है तो हमारा नंबर क्या था, थर्टी थ्री था। ये थर्टी थ्री फाइव और सिक्स के मल्टीप्लिकेशन या गुणनफल से बड़ा है, तो इसलिए हमारा आंसर भी बड़ा होगा। तो इसका वर्गमूल क्या होगा, फिफ्टी एट हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे सॉल्व करते हैं। पहले पेयर से हम क्या करते हैं, इकाई की संख्या निकाल लेते हैं। दूसरे पेयर से क्या करेंगे हम, जो दहाई का नंबर होगा वो निकाल लेंगे। ठीक है, और फिर जो हमारा आंसर कौन सा होगा, फिफ्टी टू होगा या फिफ्टी एट होगा, वो पता करने के लिए जो दो हम नंबर लेते हैं फाइव और सिक्स, इसके अलावा कोई भी नंबर हो सकता है, वो नेक्स्ट क्वेश्चन में मैं सॉल्व कराऊंगा तो उससे पता लगेगा और क्लियर हो जाएगा। तो अगर हमारा नंबर जो दूसरा पेयर है वो उन दोनों के गुणनफल से अगर बड़ा है तो हमारा आंसर ज़्यादा वाला होगा, और अगर छोटा है तो आंसर कम वाला होगा। यहाँ हमारा जो थर्टी थ्री नंबर था वो फाइव और सिक्स के मल्टीप्लिकेशन थर्टी से ज़्यादा था, तो इसलिए हमारा आंसर फिफ्टी एट होगा, बड़ा वाला होगा। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन बताता हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन से आपको समझ में आ जाएगा कि कैसे सॉल्व करना है। ये देखिए, इसका हमको वर्गमूल निकालना फाइव डबल सेवन सिक्स। हम इसको क्या करेंगे, जल्दी से दो पेयर बना लेंगे राइट साइड से। राइट साइड से पहला पेयर ये है, दूसरा फिफ्टी सेवन बचा, तो सेवेंटी सिक्स में सिक्स आया। इसकी इकाई की संख्या क्या है सेवेंटी सिक्स में बताइए, इकाई की संख्या सिक्स है। अब सिक्स किस किस के वर्गमूल में इकाई की संख्या होती है, सिक्स के वर्गमूल में इकाई की संख्या क्या होती है, थर्टी सिक्स, तो सिक्स होती है। और चार के वर्ग में इकाई की संख्या क्या होती है, सोलह, इसमें भी इकाई की संख्या सिक्स होती है। तो हमारा जो आंसर होगा, ठीक है, उसमें इकाई की संख्या क्या होगी, या तो फोर होगी या सिक्स होगी, हमें पता लग गया, या फोर या सिक्स होगी। अब इन दोनों में से कौन सा होगा बाद में पता करेंगे। अब दूसरी, दूसरा पेयर लेते हैं फिफ्टी सेवन। अब फिफ्टी सेवन के पास के ऐसे दो नंबर लेते हैं, जिनका वर्ग 57 के पास हो। ठीक है, तो सेवन का स्क्वायर करेंगे तो 49 हो जाएगा और एट का स्क्वायर करेंगे 64 हो जाएगा। तो सेवन और सिक्सटी, ठीक है, सेवन और एटी दो नंबर ऐसे होंगे जिनका वर्ग जो है 57 के पास होगा। उसके अलावा अगर कोई और दो नंबर लेंगे तो उनका वर्ग जो है इससे बहुत ज़्यादा दूर होगा। तो सेवन का वर्ग इससे छोटा होगा और एट का वर्ग इससे बड़ा होगा। अब हम क्या करते हैं, इन दोनों में से सेवन ले लेते हैं। तो जो हमारा फाइव सेवन सेवन सिक्स का वर्गमूल होगा उसका दहाई का अंक क्या होगा, सेवन होगा। तो हमारा आंसर या तो सेवेंटी फोर होगा या सेवेंटी सिक्स होगा, क्योंकि इकाई की संख्या हम पहले ही पता कर चुके थे, या फोर होगी या सिक्स होगी। ठीक है, लेकिन दहाई का अंक फिक्स हो जाता है, इसमें से छोटा वाला नंबर ले लेते हैं सेवन, तो सेवेंटी फोर होगा या सेवेंटी सिक्स होगा। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, किसको, इस सेवन को और इस एट को। तो सेवन इंटू एट कितना होता है, फिफ्टी सिक्स होता है। ठीक है, तो हमारा ये जो नंबर है फिफ्टी सेवन फिफ्टी सिक्स से बड़ा है, तो इसलिए हमारा आंसर भी ज़्यादा वाला होगा, सेवेंटी सिक्स होगा। अगर इन दोनों के गुणनफल से हमारा ये नंबर कम होता, ठीक है, तो हमारा आंसर छोटा वाला होता, लेकिन यहाँ ज़्यादा है, फिफ्टी सेवन फिफ्टी सिक्स से ज़्यादा है, तो इसलिए हमारा आंसर क्या होगा, सेवेंटी सिक्स होगा, बड़ा वाला आंसर होगा। तो इसका क्या हो जाएगा, सेवेंटी सिक्स वर्गमूल हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे सॉल्व कर लेते हैं। आप बस समझ लीजिए स्टेप कैसे सॉल्व करते हैं, आप देखते ही इसका वर्गमूल निकाल सकते हैं। नेक्स्ट नंबर है, आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपको सॉल्व करने में आसानी होगी। नेक्स्ट नंबर है, अब ये फाइव डिजिट का नंबर है, पहले कितने डिजिट का था, पहले फोर डिजिट का था। तो सेम तरीका है, सेम तरीके से सॉल्व करेंगे। One forty six four one ले लेंगे। ठीक है, इसके राइट साइड से, ये राइट साइड से पेयर बनाएंगे, एक पेयर ये बन गया, बाकी जो बचे उनका एक पेयर बना लेंगे। अब फोर्टी वन में इकाई की संख्या क्या है, वन है। वन इकाई की संख्या किस किस के वर्ग में आती है बताइए, वन के वर्ग में इकाई की संख्या वन आएगी और नाइन के वर्ग में इकाई की संख्या क्या होगी, वन होगी। नाइन का वर्ग क्या है, एट्टी वन है, एट्टी वन में इकाई की संख्या क्या है, वन है। इसके अलावा वन से लेकर नाइन तक जितने भी नंबर हैं, सिर्फ इन्हीं दो में, दो के वर्ग में इकाई की संख्या क्या होगी, वन होगी। उसके अलावा किसी में भी इकाई की संख्या वन नहीं होगी। तो हमारा जो इस one four six four one का जो वर्गमूल होगा उसकी इकाई की संख्या या तो वन होगी या नाइन होगी। ठीक है, या तो ये वन होगी या ये नाइन होगी। इतना हमको पता लग गया। अब दहाई की संख्या कैसे निकालेंगे, अब हमारा नंबर क्या बचा, वन फोर्टी सिक्स। तो वन फोर्टी सिक्स के पास का ऐसा दो संख्याएं लेंगे जो पूर्ण वर्ग हों। अब जैसे ट्वेल्व का स्क्वायर क्या होगा, वन फोर्टी फोर होगा, ठीक, और थर्टीन का स्क्वायर क्या होगा, वन सिक्सटी नाइन होगा। तो यही दो नंबर ऐसे हैं जिनका वर्ग जो है वन फोर्टी सिक्स के पास है, और एक संख्या का वर्ग इससे वन फोर्टी सिक्स से छोटा है और दूसरी संख्या का वर्ग वन फोर्टी सिक्स से बड़ा है। तो ट्वेल्व का स्क्वायर हो जाएगा एक और दूसरा थर्टीन का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, ट्वेल्व का स्क्वायर और थर्टीन का स्क्वायर, तो ये दो नंबर हो जाएंगे। अब इन दो नंबर से हम सबसे छोटा वाला नंबर ले लेते हैं। ट्वेल्व और थर्टीन में छोटा नंबर क्या है, ट्वेल्व है। तो हमारा जो दहाई की संख्या होगी ट्वेल्व होगी, ठीक है, ये तो फिक्स है, ट्वेल्व होगी। तो हमारा आंसर क्या होगा, या तो वन ट्वेंटी वन होगा या वन ट्वेंटी नाइन होगा, क्योंकि इकाई की संख्या हम पहले ही पता कर चुके हैं, या वन होगा या नाइन होगा। और जो दहाई की संख्या है वो फिक्स हो गई है, इसमें से छोटा वाला नंबर होगा ट्वेल्व होगा, तो वन ट्वेंटी वन या वन ट्वेंटी नाइन इसका आंसर होगा। अब दोनों में से कौन सा होगा उसको पता करने के लिए क्या करेंगे, हम ट्वेल्व और थर्टीन की मल्टीप्लाई करेंगे। ट्वेल्व और थर्टीन की मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तेरह दूनी छब्बीस, दो बचे वन फिफ्टी सिक्स आएगी। अब वन फिफ्टी सिक्स क्या है, हमारे इस वन फोर्टी, हमारा वन फोर्टी सिक्स जो नंबर था वो वन फिफ्टी सिक्स से छोटा है। इसका मतलब क्या हुआ, तो आंसर भी हमारा छोटा वाला होगा, क्योंकि हमारा जो नंबर है वन फोर्टी सिक्स है और इन दोनों का गुणनफल कितना आया, वन फिफ्टी सिक्स आया। तो वन फिफ्टी सिक्स बड़ा है, वन फोर्टी सिक्स छोटा है, इसका मतलब हमारा आंसर कम वाला होगा। कम वाला का मतलब वन ट्वेंटी वन होगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका वर्गमूल वन ट्वेंटी वन वर्गमूल हो जाएगा। तो इस मेथड से आप कोई भी नंबर का वर्गमूल ईजिली और देखते ही निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं प्रैक्टिस कराता हूँ ताकि आपकी समझ में आ जाए। क्वेश्चन है टू थ्री फोर जीरो नाइन का हमको वर्ग निकालना है। ठीक है, कैसे निकालेंगे, बिल्कुल वही सिंपल तरीका है। Two three four zero nine लिख लेंगे हम, पेयर बनाएंगे, इधर से एक पेयर ये बना, एक पेयर ये बना, ठीक है, एक पेयर जीरो नाइन का बना। अब जीरो नाइन में इकाई की संख्या क्या है, नाइन है। नाइन किस किस के किस किस के स्क्वायर में इकाई की संख्या होती है, तो सेवन के स्क्वायर में इकाई की संख्या नाइन होती है, सेवन स्क्वायर जा फोर्टी नाइन, इसमें इकाई की संख्या नाइन है, और थ्री के स्क्वायर में इकाई की संख्या क्या होती है, नाइन होती है। ठीक है, तो यही दो नंबर ऐसे हैं जिनमें इकाई की संख्या नाइन होती है। तो हमारा जो इसका आंसर होगा टू थ्री फोर जीरो नाइन का वर्गमूल, उसमें इकाई का अंक या तो थ्री होगा या सेवन होगा। अब इन दोनों में से कौन सा होगा वो कैसे पता करेंगे वो अभी देखते हैं आगे। अब हमारा जो नंबर बचा पेयर टू थर्टी फोर है, तो टू थर्टी फोर के पास के ऐसे दो नंबर लेंगे जिनका वर्ग जो हो इसके पास हो। ठीक है, ऐसे दो नंबर लेंगे जिनका वर्ग इसके टू थर्टी फोर के पास हो। अब कैसे निकालेंगे, ठीक है, पंद्रह पंद्रह कितना होता है, फिफ्टीन का स्क्वायर कितना होता है, दो सौ पच्चीस, टू ट्वेंटी फाइव होता है, तो एक नंबर तो फिफ्टीन हो जाएगा, फिफ्टीन का स्क्वायर। ठीक है, दूसरा नंबर क्या हो जाएगा, सिक्सटीन का स्क्वायर हो जाएगा। फिफ्टीन का स्क्वायर कितना होता है, टू ट्वेंटी फाइव होता है, और सिक्सटीन का स्क्वायर टू फिफ्टी सिक्स होता है। तो दो नंबर यही हो जाएंगे, फिफ्टीन और सिक्सटीन। ठीक है, जिनका वर्ग जो है टू थर्टी फोर के पास है। अब हम जो है छोटा नंबर ले लेते हैं फिफ्टीन। ठीक है, फिफ्टीन क्या होगा, दहाई की संख्या होगी, जो इसका आंसर होगा टू थ्री फोर जीरो नाइन का जो वर्गमूल आएगा उसमें दहाई की संख्या क्या होगी, फिफ्टीन होगी। तो फिफ्टीन हमने लिख लिया, और इकाई की संख्या हमको पहले पता थी थ्री होगा या सेवन होगा, तो वन फिफ्टी थ्री या वन फिफ्टी सेवन हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब इन दोनों में से कौन सा होगा उसको पता करने के लिए क्या करेंगे, फिफ्टीन और सिक्सटीन की मल्टीप्लाई करेंगे, कितना आएगा, एट्टी, टू फोर्टी, ठीक है। टू फोर्टी क्या है, इससे बड़ा है हमारा टू थर्टी फोर जो है टू फोर्टी से छोटा है, तो आंसर भी हमारा छोटा वाला होगा, ठीक है। इन दोनों के गुणनफल से अगर हमारा नंबर टू थर्टी फोर, जैसे यहाँ हमारा नंबर क्या है टू थर्टी फोर है, टू थर्टी फोर क्या है टू फोर्टी से छोटा है, तो इसलिए हमारा आंसर भी वन फिफ्टी थ्री और वन फिफ्टी सेवन में से छोटा वाला होगा, तो इसका आंसर क्या होगा वन फिफ्टी थ्री हो जाएगा। तो इसका वर्गमूल क्या होगा वन फिफ्टी थ्री हो जाएगा, ठीक है। ऐसे वर्गमूल निकाल लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका वर्गमूल आप अपने आप से निकालिएगा। फोर फोर एट नाइन है, इसका वर्गमूल निकालना है, तो आप अपने आप से सॉल्व कीजिएगा। अगर सॉल्व नहीं होता है तो कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं दोबारा बता दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है one double six four one है, इसका वर्गमूल निकाल कर बता देता हूँ मैं कैसे निकालेंगे। One double six four one है तो लिख लेते हैं one double six four one. Pair बनाते हैं राइट साइड या दाहिने हाथ से, तो दाहिने साइड से पहला पेयर फोर्टी वन है, दूसरे जो नंबर बचे उनका एक पेयर वन सिक्सटी सिक्स का एक पेयर हो गया। अब फोर्टी वन में इकाई की संख्या क्या है, वन है, तो वन इकाई की संख्या किस किस के स्क्वायर में आती है, वन के स्क्वायर में इकाई की संख्या वन आती है और नाइन के स्क्वायर में इकाई की संख्या वन आती है, ठीक है। एट्टी वन है तो एट्टी वन में इकाई की संख्या क्या है, वन है, नाइन का स्क्वायर एट्टी वन है। तो हमारा जो आंसर होगा उसमें इकाई की संख्या या तो वन होगी या नाइन होगी, ये वाला वन होगी या ये वाला नाइन होगी, तो वन और नाइन लिख लिया। अब हमारा क्या बचा, वन सिक्सटी सिक्स बचा। वन सिक्सटी सिक्स के पास के ऐसे दो नंबर लेते हैं जिनका वर्ग जो हो वन सिक्सटी सिक्स के पास हो, ठीक है। ऐसे दो नंबर लेंगे जिनका वर्ग जो हो वन सिक्सटी सिक्स के पास हो। अब वो हम अपने माइंड में ही कैलकुलेशन करेंगे। जैसे ग्यारह का स्क्वायर क्या होता है, वन ट्वेंटी वन होता है, ट्वेल्व का स्क्वायर क्या होता है, वन फोर्टी फोर होता है, और फिफ्टीन थर्टीन का स्क्वायर क्या होता है, वन सिक्सटी नाइन होता है। तो one sixty nine one sixty six के पास है और वन फोर्टी फोर भी वन सिक्सटी सिक्स के पास है। तो ट्वेल्व का स्क्वायर लेंगे जो इससे छोटा है, ठीक है, थर्टीन का स्क्वायर लेंगे जो इससे बड़ा है। अब इन दोनों में से छोटा वाला नंबर हमारा ट्वेल्व है, ट्वेल्व और थर्टीन में छोटा वाला नंबर क्या है, ट्वेल्व है। तो हमारी दहाई की संख्या क्या होगी इसके square root में, ट्वेल्व होगी। तो हमारा आंसर या वन ट्वेंटी वन होगा या वन ट्वेंटी नाइन होगा, ठीक है, या ये वन ट्वेंटी वन होगा या वन ट्वेंटी नाइन, क्योंकि इकाई की संख्या हम पहले ही पता कर चुके हैं, या वन होगी या नाइन होगी। अब इकाई की संख्या अब वन ट्वेंटी वन और वन ट्वेंटी नाइन में से कौन सा आंसर सही है ये पता करने के लिए हम क्या करेंगे, ट्वेल्व और थर्टीन की मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, कितना आएगा, ट्वेंटी सिक्स, वन फिफ्टी सिक्स आएगा, ठीक है। और वन फिफ्टी सिक्स क्या है, वन सिक्सटी सिक्स से छोटा है, मतलब हमारा वाला जो नंबर है वो बड़ा है किससे, वन फिफ्टी सिक्स से। अगर हमारा वाला नंबर बड़ा होता है तो ज़्यादा वाला आंसर आता है, वन ट्वेंटी नाइन आंसर होगा, क्योंकि वन ट्वेंटी वन में से और वन ट्वेंटी नाइन में से कौन सा बड़ा है, वन ट्वेंटी नाइन बड़ा है। और हमारा नंबर अगर छोटा होता तो छोटा वाला आंसर आता, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन ट्वेंटी नाइन आंसर इसका हो जाएगा, ठीक है। One six one six six four one का वर्गमूल क्या हो जाएगा, वन ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। तो इसी तरीके से अगर ये ट्रिक आपको समझ में आई है तो किसी भी नंबर का वर्गमूल आप आसानी से निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्लास में मैं जो डेसिमल नंबर है या फ्रैक्शन है उनका वर्गमूल निकालना बताऊंगा। जैसे जैसे मैं बता देता हूँ, square root पॉइंट फोर है, ठीक है, ये पॉइंट फोर है तो इसका वर्गमूल कैसे निकालेंगे, या पॉइंट वन सिक्स नाइन है तो इसका वर्गमूल कैसे निकालेंगे, ठीक है। तो इस तरीके के नंबर का मैं नेक्स्ट क्लास में वर्गमूल निकालना बताऊंगा। जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है इसको सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आए लाइक करें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर करें। आज के क्लास में सिर्फ इतना ही। Thank you.